आज हम इस टापिक को समझने का प्रयास करेंगे इस प्रस्ण का उत्तर लिखने के लिए आप लोगों को इन बिंदों को अपने उत्तर में शामिल करना हुगा किसी भी परिच्छा में प्रस्ण लिखने का या एक स्टेंडर तरीका है मानक रूप है सबसे पहले हम लिखते हैं प्रस्टावना इसके बाद हम लिखेंगे असमीता मुलक विमर्श और आदिवासी तीसरा है आदिवासी साहित्य की अधाना क्या है आदिवासी चिंतकों का नजरिया क्या है उनका दिष्टिकोन क्या है आदिवासी विमर्ज की परंपरा आदिवासी विमर्ज के अंतरगत किस साहित्य को रखा डाएगा किस पकार के साहित्य इसके अंतरगत आएगे इसमें पहला है पुर्खा साहित दूसरा है आदिवासी भाशाओं में रचित साहित्य की परंपरा तीसरा है समकालीन हिंदी आदिवासी लेखन के वर्तमान समय में आदिवासी लेखन की क्या इस्तिती है आदिवासी साहित की प्रवित्या आदिवासी साहित की क्या प्रवित्या है और उसकी क्या क्या विशेश्थाएं आदिवासी साहित की भाषा और शिल्प उणकी भाषा कैसे है उनका शिल्प कैसा है लिखने का तरीका कैसा है पर अंत में लिखेंगे खुब संगार नमस्कार मभु बंदर पर्ना हिंग चीनल में आप सब काहडिक सवाइब करता हूं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं चैनल को सब्सक्राइब करें साथ इंब लाइकन को दबाना ना पुलें ताकि मेरे पत्य वीडियो अपडेट्स आपको मिलते रहें यह एक ऐसा टॉपिक है जिस पर बहुत ही अच्छा कंटेंट कहीं पर मिलता नहीं है अच्छी सा मगरी इसलिए आप सुरू से अंत तक इसे जरूर देखें और समझने का प्रयास करें वीमर्स से तात्पर इस पर विचार करना इस सवधारना पर सबसे पहले देखते हैं प्रस्तावना हिंदी में पिछले दो तीन दशकों से अस्मितावादी लेखन चर्चा का विसे बना हुआ है अस्मितावादी मतलब सम्मान की जो भावना होती है जैसे इस्त्री विमर्स, दलित विमर्स, इस्त्रियों का सम्मान, दलितों का सम्मान इसे बोला जाता है अस्मितावादी लिखन यह चर्चा का विश्य बना हुआ है यही दवर है जिसमें इस्त्री दलित आदिवासी आदी उत्पडित अस्मिताओं ने साहित में बढ़ जड़ कर हिस्सेदारी की वह साहिती का अंदुलन चलाए तो यह दोर है जिसमें इस्त्री विमर्स, दलित विमर्स, आदिवासी विमर्स जैसे नए आंदुरन चलाए गए हैं आदिवासी विमर्स और आंदुरन इनमे नविंतम पहले आदिवासी विमर्स या आदिवासी अस्मिता की बात नहीं कही जाती थी इसलिए आधिवासी वी मर्स और यह अंद्रण इमें नमीनतम हैं बिल्कुल नया है इन अंद्रण ने सहित को नहीं धारा दी और समाज को नहीं दिशा प्रदान की आधिवासी सहित नाने से पहले बाहरी समाज आधिवासी दुनिया के बारे में बहुत कम जानता था निश्चेतरुक से आदिवासी क्या है आम जन्जिवान से कटेवे होते हैं, जंगलों में रहते हैं, पहाडों में रहते हैं, नदियों के आसपास रहते हैं, उनके बारे में आम जन्ता को जानकारी नहीं थी, लेकिन आदिवासी लेखन के बाद, आदिवासी साहित के आने के आदिवासी लेखन का प्रणाम या हुआ कि विस्तु में रहने वाले लोगों को पता चला कि आदिवासी लोगों की जीवने अपन, वो लोग कैसे जीवने अपन करते हैं, कैसी भाशाशली होती है, कैसी उनकी परमपरा होती है और किस तरह की उनकी संस्कृती होती है अब हम देखेंगे कि आदिवासी विमर्स की अधारना क्या है और इस नमन में मुख्यांदूलन कौन कौन से है आदिवासी विमर्स और अस्मिता मुलक विमर्स और आदिवासी अस्मीता मुलक वीमर्स मतलब उनके सम्मान के बारे में विचार करना उनकी अस्मीता के बारे में विचार करना और आधिवासी पिछले दशकों में मुक्तिकामी साहिते ने पाठकों, शुधार्तियों और आलोचकों को ध्यान आकरसित किया है मुक्ति कामी मतलब क्या होता है मुक्ति की कामना करने वाले जैसे इस्त्री मुक्ति की कामना करते हैं दलित मुक्ति की कामना करते हैं आदिवासी मुक्ति की कामना करते हैं इसी प्रक्रिया में आदिवासी साहिते ने भी अपनी उपस्तिती दर्ज की है अकादमिक दुनिया में इस्त्रिवादी लेखन और दरित लेखन के बाद आने से जहां एक तरफ आदिवासी लेखन की राथ थोड़ी आसान हुई वहीं इसके बारे में कुछ सरली करणों और ध्रमों का निर्मार्ड भी हुआ है इस्त्रिवादी लेखन या फिर दलित लेखन के बाद नविंतम जो चिंतन है वीमर्स है वह आदिवासी लेखन तो आदिवासी लेखन तो इनके बाद सुरू हुआ इसलिए उसकर आस्ता थोड़ा आसान था क्योंकि पहले दो वीमर्स आ चुका थे लेकिन इसके करण कुछ ध्रमों का भी निर्मार्ड हुआ आदिवासी लेखन और साहित के बारे में सही समझ बनाने के लिए इसकी स्रोथ समगरी और उसके आधार पर बनने वाली आदिवासी सहित की प्रमपरा की परताल करनी बहुत ज़रूरी है आदिवासी लेखन को समझने के लिए उसके स्रोथ के विशे में जानना बहुत ही ज़रूरी है आदिवासी सहित की प्रमपरा के बाने पर जानना बहुत ज़रूरी है सांती आदिवासी साहित्य की विचारधारा पर भी बात करनी आश्यत है जब हम आदिवासी साहित्य की प्रमपरा और विचारधारा का विवसीत अध्यन करेंगे तो उसकी प्रवित्यों को भी समझ पाएंगे जब हम आदिवासी साहित्य का अध्यन करेंगे तभी उसकी प्रवृत्यों और विशेष्थाओं के बारे में समझ पाएंगे जाहिर है मुक्त कामी विमर्सों मतलब मुक्त की कामना करने वाली विचार दार है विमर्स चर्चा परिचर्चा के दौर में इन विमर्सों और अस्मिताओं से सम्मझनित साहित की सही परंपरा और प्रवृत्यों के अध्यान के माद्यान से ही हम मुल्यांकन की सही प्रविधी निर्मित कर पाएंगे प्रविधी मतलब होता टेकनिक या कोई जैसे टूल्स बनाते है तो यह जो विमर्स का दौर है अगर हम इसको समझना है आदिवासी विमर्स को तब पहले हमको उसके परंपराओं का मुल्यांकन करना पड़ेगा कि कहां से आदिवासी सहित्य के परंपरा शुरू है और उसके क्या क्या प्रवृत्या है और प्रवित्यों का अध्यान करके ही हम उसका सही मुल्यांकन कर पाएंगे आदिवासी साहित की जो इस्ताय हैं उनका अध्यान करने के उप्राति हम आदिवासी साहित का आदिवासी विमर्ज का सही मुल्यांकन कर पाएंगे और एक टेक्निक का निर्मार कर पाएंगे एक प्रविधी का निर्मार कर पाएंगे एक प्रक्रिया का निर्मार कर पाएंगे उसके मुल्यांकर की आदिवासी साहित क्या है इसका कॉंसेप्ट क्या है आदिवासी साहित किसे कहा जाया है आदियवासी साहित्ट के अध्यता, आदियवासी साहित्ड के बहुत रिसर्च किया हैं। में बहुत प्रसिद्व दवान इंट उन्होंने तंवल तंद प्थ करें के पाथ बनाई किर फो ने आदिवासि समाज के बारे में बहुत पूर्वकी मान्यता हैं जैसा उनको समझ में आता है वैसा ही अपने विचार धारा के अधार पर उनके बारे में लिखते हैं जब्कि उनको उनका जरभी ग्यान नहीं है दूसरा क्या है दूसरी स्रणी उन लेखक भी है जो लंबे समय से आदिवासों के करीब रहते आएं और उनसे पुरी सहनभूती रखते हैं उनके समाच से थोड़ा बहुत वाकिब भी हैं इनकी मुख्य प्रवृत्ति आदिवासो समाज उनकी परंपरां उनके संस्कृति के बारे में भी जानकारी है लेकिन इनका मुख्य उद्देश क्या है आदिवासियों के वीच लंबे समय तक रहे हैं जिन्होंने उनका अच्छा और बुरा देखा है और उनकी प्रवृत्तियों को समझने का प्रयास कि यह जो तीस आदिवासियों के साथ रहे हैं उन्होंने उनकी अच्छाई और बुराए को बहुत ही करीब से देखा है और उनकी जो प्रवृत्तिया है जो सोच है जो विचारदारा उसको समझने का प्रयास किया है चौतिस त्रेडी खुद आदिवासियों द्वारा लिखे साहिते की है या उन्होने अपनी मूल भाशाen में लिखा हो या हिंदी, बंगला या अन्य प्रादैशिक भाशाव में इससे फर नहीं परत है चौता स्वय पादिवासियों जो लेक्हा का है जो स्वय मादिवासियों जिन्होंने उस यथार्तकों भूगआ है जो समाज के हिस्से हैं उस परंपरा और संस्कृति के हिस्से हैं, उन्होंने इसे अपनी मूल भाषाओं में लिखा है, या फिर हिंदी, बांगला, या अन्य प्रादैसिक भाषाओं में लिखा है, तो चौथा केटेगरी इनका है, तो लेखा क्या बोलते हैं, इन 4 स्रेडियों में से वीर भारत तल आदिवासी संबंधी साहित, चौथी स्रेडियों यानि स्वयम आदिवासीयों द्वारा लिखित साहिते के बारे में लिखते हैं, इनकी गुढ़वत्ता बिल्गुल अलग किसम की है, आदिवासीयों के जीवन और समाज के सच्चा चित्र यहीं लिते हैं, मतलब वास्ता म रूप में उसको परिलेक्षित कर पाते हैं अब हम कहा सकते हैं कि आदिवासी साहित्य के नाम पर तीन तरह का साहित्य हमारे सामने आता है कि आदिवासी साहित्य के नाम पर तीन तरह का साहित्य के हमारे सामने आता है पहला क्या है आदिवासियों के बारे में लिखा गया साहित्य दूसरा आदिवासियों के द्वारा लिखा गया साहित्य और तिसरा आदिवासी दर्शन को अधार बनाकर लिखा गया साहित्य मतलब हम इसको मुख के रुप से तीन कटेकर में विभारित कर सकते हैं हम जो पाठक है जो साधान जो विद्वान है वो आदिवासी साहित को तीन प्रकार में विभारित करते हैं पहला आदिवासियों के बारे में लिखा गया साहित, दूसरा आदिवासियों के द्वारा लिखा गया साहित, और तीसरा है आदिवासी दर्शन, उनकी फिलासिफी क्या है, उनका दर्शन क्या है, उनका विचारधारा क्या है, उनका द्रिष्टिकोन क्या है, इसको अधर बन लेते हैं क्योंकि आदिवासियों के बारे में लिखा गया साहित प्रचुर मात्रव उपलब्द है और इसको अन्य भाषा भाषा ही उन्हें भी लिखा हुआ है इसलिए जो शोध करने वाले हैं उनका कहना क्या होता है मैला अंचल में जो संथाल टोला के बारे में उन्होंने जो लेक किया है और योगेनात सिना का वन लच्षमी इससे आदिवासी साहिती की सुरवात मानते हैं जो रिसर्च करने वाले हैं हिंदी के कुछ लोग तुलसी दास के राम चरित मारस में आये वन के प्रसंगों को भी आदिवासी साहित में माल लेते हैं और इसी स्रिष्ट विए कुछ ऐसे शुधार्ती भी है जो राम चरित मारस में जो वन के प्रसंग है उनमें जो वन वासी हैं उनके वारे में जो वड़न के अगया है उसे ही आदिवासी साहित्य माल लेते हैं और उसका विसलेसन करने लगते हैं परणाम यह होता है कि जहां भी वन जंगल या किसी आदिवासी समुधाय का जिक्र आ जाता है उसे ही आदिवासी साहित्य माल लिया जाता है और इसे बीसी सदी के आखरी दसक में प्रमुफता से उबरे आदिवासी साहित्य के आंदुलन के बारे में भ्रहमों का जिर्मान होता चला जाता है आदिवासी चिंतक हिंदी स साहिते में आयवन या आदिवासी प्रसंगों को आदिवासी साहिते मानने से इंकार करते हैं इससे क्या एक भ्रहम की इस्तिती निर्मित होती है कि 20 सदी के अंत में जो उन्होंने आंदुलन उत्पन किया उसको डंग से समझ नहीं पाए लो कि आदिवासीयों के अंदुलन करने का कारण क्या है उनको अंदुलन करने की जरूरत क्या है इसलिए जो आदिवासी चिंतक है जो आदिवासी विचार धारा से संब्द रखने वाले जो चिंतक है उनका कहना यह है कि यह जो आदिवासीयों के बारे में जो लिखा गया साहित वह आदिवासी साहित नहीं है इस तरह आदिवासी साहित के पर दूसरा विचार सामने आता है आदिवासीयों के द्वारा लिखा गया साहित ही आदिवासी साहित है यह विचार इस्त्रिवादी साहित और दलित साहित के प्रभाव में निर्वित हुआ है जाहिर है इस तरक की अपनी सिमाय है, अनुभूति के प्रामाडिक्ता किसी साहित का एक मात्राधार नहीं हो सकता, जिस तरह इस्त्रिवादी साहित में इस्त्रियों के दो लेखन को ही मौलिक मना जाता है, प्रामाडिक मना जाता है, दलित साहित में दो दलितों के द्वारा लिखा गया साहित है, उसे ही प्रमाडिक मना जाता है उसे प्रकार आदिवासी साहित जो आदिवासियों के द्वरा लिखा गया है उसे ही प्रमाडिक मना जाता है लेकिन अनुभूती के प्रमाडिकता किसी साहित का एक मात्राधार नहीं हो सकती इसको भी ध्यान में रखना है कि जो भूगा या अ स्क्रितिक हमलों से गुजर रहा है ऐसे में आदिवासी समाज का सच लिखने के लिए केवल किसी समुदाय में पैदा हो जाना काफी नहीं है आदिवासी सम्ताय को बड़ी संक्या में हिंदслед करण और इसाय करण हुआ है इसने उनके मौलिक समज़ दृषण को बहुत प्रफाविक्त किया हैक आपको बढ़ सारे अदिवासी हंदू बन गए इसलिए ज़रूरी नहीं कि उस समाज में पैदा हुआ प्रत्य व्यक्ति उस सच्चाई से वाकिप हो क्योंकि उन्होंने दूसरा धर्मग्राण का लिया है इस प्रक्रिया में आदिवासी साहित का उधाना को लेकर तीसरा विचार सामने आजाए तीसरा विचार का है कि आदिवासी दर्सन को अधर बनाकर लिखा गया साहिती आदिवासी साहित मना जाए आदिवासीयों की जो विचार धरा है जो फिलास्पी है जो दर्सन है उसके अधर पर जो साहिती लिखा जाता है उसे आदिवासी साहित मना जाए जाहिर है आदिवासी दर्सन ही वातत्व है जो आदिवासी समाज और साहित्य को शेस समाज और साहित्य से अलग करता है आदिवासी दर्सन एक अलगी दर्सन है एक अलगी फिलासिफी है जो आदिवासी समाज और साहित को समाज ने जो समाज है जो बाहरी समाज है उससे अलग करता है जो आदिवासी जीवन का मूल है और जिस पर चोतरफा हमले हो रहे हैं इसलिए जहां आदिवासी दर्सन आदिवासी साहित की मूल शर्त है वहीं इसे बचाना आदिवासी साहित अंदुरन का मुक्य दे है आदिवासी साहित अंदुरन का मुक्य दे क्या है आदिवासी दर्स पर चोतरफा हमले हो रहे हमले किस प्रकार हो रहे हैं उन्हें हिंदु बनाया जा रहा है उन्हें इसलिए इन सबसे आदिवासियों को बचाना उनके प्रमप्राओं की रक्षा करना ही आदिवासी साही ते अंदुरण का मुख्य उद्देश है आदिवासी दर्शन पराधारित साहीती कांदुरण है जो आदिवासी परमप्रा से अपने तत्व लेता है और 21 सदी के पहले दशक में अकादमिक जगत में अपना आलग साहीती कांदुरण होने का दावा प्रस्तूत करता है आदिवासी साहीती अंदुरण आदिवासी परमप्राउं से तत्व ग्रहन करता है और कहता है कि 21 सदी का या हेकमात पुन साहीतीक अंदुरण है समकालिन आदिवासी लेकन की सुरूआत में उदारवाद, वाजारवाद, भूम अंडली करण के उभार से माननी चाहिए उदारवाद, वाजारवाद और भूम अंडली करण के बाद वर्तमान में आदिवासी लेकन शुरू होता है भारत सरकार की नहीं आर्थिक नीतियों ने आदिवासी शोषण उत्पिडन की प्रक्रिया तेश की इसलिए इसका प्रतिरोध भी मुखर हुआ इसका विरोध किया गए प्रतिरोध भी शोषण और उसके प्रतिरोध का सवरोप राष्टी था इसलिए प्रतिरोज से निकली रचनात्मक मुझ्या का स्वरोब भी राष्टी था समय समय पर आदिवासियों के द्वारा सरकार का विरोध किया जाता है जब उन्हें उनके जल, जंगल और जमीन से उन्हें बेदेखल किया जाता है तो फैर्ट्री बनाने के लिए माइंस बनाने के लिए जब उनका विस्थापन किया जाता है ता पर सरकार के विरोध हो जाते हैं और अंदुलन करते हैं शोसन और उसके प्रतिरोद का स्वरूब राश्टी था, इसलिए प्रतिरोद से निकली रतनात्म कुर्जा का स्वरूब भी राश्टी था, मतलब आदिवासी विद्रोग करते हैं, जब उन्हें जल, जंगल और जमीन से बेदेखल के रहता है, और इस प्रकार के अंदुरन क स्वरूब राश्टी अंदुरन होता है, आदिवासी अस्मिता और अस्थित्त की रक्षा के लिए राश्टी इस्तर पर पैदा हुई रखनात्म कुर्जा का नाम ही समकालिन आदिवासी साहित अंदुरन है, मतलब आदिवासी ओं के सम्मान की रक्षा के लिए, आदिवास आदिवासी साहित ये अस्मिता की खोड, दिख्मों द्वारा किये गए और किये जा रहे है शोसन के विभिन रूपों के उद्धाटन तता आदिवासी अस्मिता और अस्तित्य के संकटों और उनके ख्याप हो रहे है प्रतिरोत का साहित है, आदिवासी साहित ही क्या है, आद बिन रुपों का उद्घाटन करना और आदिवासी अस्मिता आदिवासी सम्मान की रक्षा के लिए जो किया गया आंदुरान है उसके फल सरुप जो साहित लिखा गया उसी प्रतिरोध का साहित यह उस परिवर्तन कामी चेतना का रचनात्मक खस्ताचेफ है जो देश के मूल बचने के हैं उनके गया साहित प्रति जन्गल ज्मीन और बचाने के हक में उनके आत्मिन्रला के आधिकार के साथ मूढई होती है तो आदिवासी साहित-उनदूलन आदिवासियों के जेल, जंगल और जमीन और जीवन को बचाने के और उनके हक में उनके साथ खड़ा होता है जान या साहित वास्तों में आदिवासियों ने किसी कौम या किसी संप्रदाय पर राज करने के लिए नहीं लेकिन अपना अस्तित बचाने के लिए बार बार विद्रो किया है पिछली दो सदियां आदिवासी विद्रो की गवा रही है इन विद्रोंगों से रचनात्म कुझा भी निगी लेकिन हो मौखी की अधिकरी समकालिन आदिवासी साहित की पिष्ट भूमी के रूप में आदिवासी समाज में हजारों साल पुरानी साहित की मौखीक परंपरा को रखा जा सकता है समकालिन साहित की परंपरा क्या है आदिवासियों की जो मौखीक परंपरा है जो सदियों से चली आ रही है समय समय पर इनों ने विद्रो भी किया है संथाल विद्रो गुंड़ो का विद्रो पैका विद्रो समकाली न आदिवासी साहित्य की यह मौखिक परंप्रा रही है इनकी जिसे पूरखवती कहड़ाता है इनकी जो साहित्य की मौखिक परंप्रा रही है आदिवासियों में उस आधिवासी साहित्य लेखन के सुरुवात ही थे 1950 के आस्पाट, आजादी के बाद जेपाल सी मुंडा नाम का एक बहुती प्रसित दिन के नेता हुए है, जेपाल सी मुंडा के नेत्रित में भारती राजनीती से साहित तक में आधिवासी चेतना की गुण सुनाई देने लग तो यह बहुती महत्वपूर्णा है, इसको आपको लिखना पड़ेगा परिच्छा में, कि आधिवासी लेखन के सुरुवात कहां से माने जाती है बाद के आधिवासी लेखन को उसी के विकास के रूप में देखा जा सकता है पुर्खवती रूप में मौझूद आधिवासी साहित जहां प्रकृति और प्रेम के विविद रूपों के साथ रचाओ और बचाओ का साहित है बतलब रचना करना और बचाना वहीं समकालिन आदिवासी लेकन अस्मिता की खोज समकालिन आदिवासी लेकन के मुखी से हिस्तत क्या है अस्मिता की खोज, सम्मान की खोज डिकूँओ द्वारा किये गए और किये जा रहे सोसन के विविद रुपों के उद्गाटन जो गहर आदिवासी है या फिर जो अंग्रेज है इनके द्वरा जो सोसन किया रहा था पहले या फिर वर्तमान में बाहरी लोगों के द्वरा जो इनका सोसन किया रहा है जो पुझी पती हैं पैसे वाले हैं सामनते इनके सोसन के विविद रुपों के उदगाडन तथा आदिवासी अस्मिता और अस्तित के संकटूं और उनके खिलाप हो रहे संगर्स का साहिते तो वर्तमान साहिते क्या है आदिवासों के सोसन के विरुद उनकी असमिता की रच्छा के लिए रचा जाने वाला साहिते है उसके संगर्स का साहिते है आदिवासी चिन्टकों का क्या नजरीय है? जो आदिवासी चिन्टक है जो आदिवासी के बढ़े में वीचार भी बस करते हैं उनका दिश्टिकोन क्या है? आदिवासी साहित्य के नाम पर किये जा रही शोधों मेंसे काफी मात्रा में ऐसे भी हैं जिनका आदिवासी समाण और साहित्य से कोई सिधा समद्धी नहीं बनता वस्तुच्तिती जी जीवन और समाट पर गयर आदिवासी रचनाकारों के कहानी उपन्यास, प्रसंस, पाट्ध अक्रम और पुरसकार पा रहे हैं तथा दो एक आदिवासी रचनाकारों को छोड़कर सैगड़ों के संख्या में सक्री आदिवासी कभी लेखक उपेक्षा के शिकार है। कि आधिवासी चिंतकों कहा यावाना है कि वास्तों में जो आदिवासी लिख़ा पिजा रहा है उनको ईपच्छा है पिजा रही है लेकि जो गयर अधिवासी लूग भी आदिवासी साथ परंप्राओर प्रयोजन इसमे इन्हों ने इसका उल्य किया है इसमें उन्दें प्राइबना ओन तड़ायदि प्रचली में उसके लोकि र убийच्व भी करोब। इसके लोकि आनगर होने प्रत्रोद क रहे का खंडन संस्कृती जीवन दर्शन में उनके विश्व दिष्टिकोण के प्रतियक नहीं अंतरंग दिष्टिकी मांग करती है। बलकि आदिवासी साहितों को समझने के लिए आदिवासीयों की संस्कृती, उनका जीवन दर्शन, उनकी परंप्रा को समयना बहुत ही जवरी है। एक नाय प्रकार का द्रिष्टिकों उत्पन होना चाहिए संपुर्ण अविस्व में आदिवासी जीवन द्रिष्टि को समझे के लिए वे लोग का संबन हिंदू मिथक और संस्कृति से बताते हैं काती हैं प्रकृति पुझक और भुंगा को मानने वाले आदिवासेयों के साहिते को हिंदी धर्म की स्ब्दावाली लोक में बांधकर संक्रिण करना धार्मिक आसा ही सुनता तो है ही सांस्कृतिक अतिक्रमण भी हैं उनका करना एक जो लोक औश सब्दा है लोक परलोग जो है वाह इन्दू धर्म कि अद्धार्म ने लेकिन जो आधिवासियों के संस्कृती अलग होती है वे प्रक्रिटी की पुजा करते हैं वे बोंगा जो उनका भगवान है या भोंगा अचपनभाज उन्होंने कही है ऐस्थापित किया हुए है कि अधिवासी साहित अन्य शोसितों के साहित कितबा वयदणा और प्रतिIt concur का साहित है जैसे दलिश साहित है वst to conduct का साहित है इस्तिराणि ये साहित है इस तो वास्तों में आदिवासी साहित वैसा साहित नहीं है, वे लिखती हैं, आदिवासी साहित मूलता स्रिजनात्मक्ता का साहित है, स्रिजन का साहित है, यह इंसान के उस दर्सन को अभिएक्ट करने वाला साहित है, जो मानता है कि प्रकृती स्रिष्टी में जो कुछ भी है, जड़ चेतन सभी कुछ सुन्दर हैं मतलब प्रकृति में जो कुछ है चाहे जड़ है या चेतन है वे सभी कुछ सुन्दर है या आदिवासी दर्सन है और यही आदिवासी साहित का मूलतत्व है वह दुनिया को बचाने के लिए सिजन कर रहा है मतलब जो आदिवासी जो है एसी कोई कामना दूर दूर तक नहीं है, वह सें प्रतिरोत का साहित क्या होता है, जो सरकार के खिलाब जो लड़ाई लड़ रहे हैं, और जो स्वयम सत्ता हासिल करना चाह रहे हैं, तो उनका साहित प्रतिरोत का साहित का रहाता है, लेकिन आदिवासियों का साहित में ऐसी को कि अतिहास लिखते वक्त उसके प्रवित्तियों बताते वक्त हमें संताली मुंडारि को कि हमिन के क्यंतिहास लिखना है आदिवासी साहित्यों को समझना है तो वास्ता में हैं हैं हमस्तों कि जो मूलवासा है संत्ाली या संत्ताली है मुंढारी यह कड़िया है कुडूध है हो इन भासाओं की साहितिक परंपराओं को पढ़कर समझ करें, उनके उनका साहिति लिख सकते हैं, उनके परंपराओं का मुल्यांकर कर सकते हैं, आदिवासी वीमर्स की परंपरा, तो आदिवासी जो विचार धारा, आदिवासी वीमर्स है, आदिवासी वीमर्स की जो परंपरा है, उसको कैसे समझ सकते हैं। फे कि प्रम्परा की परिताल करने के लिए आदि वासी लिए को प्रम्परा कर समझतना है कि वहां कहां से चालू हुए कैसे का मुल सरोथ है उनका अध्यान parler पुरखा साहित जो लगवक मौनोखीक साहित है जो उनके पुरखों के जोरण लिखा गया है एंसेश्टर्स के जारा पुरोजों के जारा दूसरा आदिवासी भाशाओं में लिकित साहित की परंप्रीक जो लिखी गई संताली में कुदुख में, हो में, इन भाषाओं में जो लिखी के साहिति की परंप्रा है, और तीसरा समकालिन हिंदी आदिवासी लेखान है, तीसरा है वर्तमान समय में जो हिंदी में आदिवासीयों के विशय में लिखा जा रहा है, या फिर अन्य भाषाओं में लिखा जा रहा है, त उनके पुर्वजों पुरवजों के जो साहिती हैं जिसे पुर्खा साहिती कहा जाता है तो अधिवासी धर्षण का यहां मूझा आधार है जों उन्हें अपने पुर्वजों से विरासत में मिला है पुर्खा साहिती आदियासी समाज में हजारों अर्सों से जारी मौकिक साहिती की परंपरा है पुर्खों को क्या है परले लिखने पढ़ने का ग्यान नहीं था तो मौकिक रूप से वो याद रखते थे तो यह हजारों अर्सों से चली आरी परंपरा है और इसे कहा डाता है पुर्खा साहिति, यह हजारों अर्सों से जारी मौखिक साहिति की परंपरा है, बेसी सदी में इसके संकलन, संपादन और प्रकासन के कारवी हुए है, बाद में इनका संकलन भी किया, संपादन किया, इन्हें प्रकासित भी किया गया, बेसी सता दिम, आ मौखिक परंपरा को मौखिक साहित या अलोग साहित नहीं कहते बलकि इसे कहते हैं पूर्खा साहित इन्होंने इसे नाम दिया है पूर्खा साहित इसके पूर्खा साहित कहने के पीछे महतरपुन क्या है जो कहा जा रहा है इसके पीछे महतरपुन तरगा है पहली बात तो य कि मोखिक साहित कहने से कुछ पता नहीं चलता कि कि किस ini Letya के लिखा है जैनर के तमाम समाजों में लिखिग से पहले मोखीक साइथ की परंप्रा रही है उस से अलगाने के- लिए आदिवासिक कुछी चिन्तक आधिवासिक मवखिक प्रमकरा को पुर्खा साहिती काते हैë मतब विस्त कि जितनी भी बाषा हैं जब लिपीं का उष्कारों नहीं गोता है तो सभी प्रकार का साहितय तो उस मुखिक साहित्य से आधिवासि के लोग अपने साहित्य को कर रहे के लिए क्या काते हैं पूर्खा साहित बताते हैं इस प्रक्रिया में वे इसे लोक साहित से भी अलग बताते हैं इस अंदर में वादवासी चिंतक पंदेना टेटे लिखती हैं कि चुकि आदिवासी समाज में बाहरी समाज की तरह लोक और शास्त्र का भेद नहीं है इसलिए साहित्य को भी नहीं बाटा जा सकता जो बाहर का समाज है उसमें लोक अलग है और शास्त्र अलग है लोक मतलब आम जंग जिवन है और शास्त्र मत करना है पुरोजीयों का बहुत महत्वा है और मोखीख परंपरा में मिलने वाले ग्यीत कःए पुर्खों ने ही रची है इसलिए इस मोखीख परंपरा को संगलीत रुख से पुरखा साहित कहा जाया चाहिए है अधिवासियों में जो उनकी परंपराएं हैं या उनके पूर्वा जहन का बहुत ज्यादा महत्व है और उन्हें ये सारी कथाएं किस से मिली हैं अपने पूरोजों से मिली है यह साहित उन्हें अपने पूरोजों से मिली है इसलिए इसे पुर्खा साहित कहना अधिक उचीत है तमाम आदिवासी भाषाओं में पुर्खा साहिती के सम्रिद परंपरा मौझूद है किसी के माध्यम से हम उनके जीवन दर्शन, ज्यान परंपरा, मुल्यों विस्वासों आदि को जान सकते हैं इस साहिती के माध्यम से हम उनके बारे में जान सकते हैं इसलिए आदिवासी जीवन को जानने के लिए पुर्खा साहित को संकलित करना और सहेजना बहुत ज़़री है। अक्सर हम अपने पुर्वाग्रहों के साथ संकलन सुरू करते हैं और हमारे पुर्वाग्रह पाठ संसोधन के बीच में बहुत जाते हैं। तो हमारे जो विचार हैं जो हमारा दिष्टिकोड है उसमें बहुत जाता है। संकलन के लिए आदिवासी दर्शन और संबंदित भाषा का ग्यान ज़़री है। उपलब्द पुर्खा साहिते में दो-तिन विशस्ता है कौमन है। पुर्खों के प्रती कृतग्यता का भाव, थना रिडी होने का भाव, कृतग्यता का भाव, धन्यवात का भाव, प्रकृति और प्रेम के प्रती गहरी सवेधन शिल्दा, बाहरी समाज के हमलों के प्रती सजगता, अपनी परंपरा और संस्कृति को बचाने का भाव, यह पुर्वज हैं इसनी सामें सजग रहे हैं अब दूसरा जो परंपरा है हुआ है आदिवासी भाषाओं में रचित साहिति की परंपरा आदिवासी भाषाओं में लिपियां विक्सित होने की शुरुआत अब से लगबग 500 साल पहले हो गई अब तक एक दर्जन से अधिक आद को यह प्रचिलित भाषा या बड़ी भाषा उसकी लिपि को शिकार कर लिए इस से निस्कर्स निकलता है अदिवासी भाषाओं में लेखन और मुद्रण की परंपरा भी 100 साल से अधिक पुरानी है अलेकर मुद्रण मतलब छापने की परंपरा है 100 साल से अधिक पुरानी इस परंपरक यह परताल किये जाने की जवरत है मौजुदा स्रोथ समागरी के अनुसार मैंनस ओड़े यह नाम के राइटर हुए है का मतुराय कहनी नामक मुंडारी उपन्यास पहला आदिवासी उपन्यास है मौजुदा स्रोथ समागरी के अनुसार मैंनस ओड़े का मतुराय कहनी नामक मुंडारी उपन्यास पहला आदिवासी उपन्यास है यह 20 सरी के दूसरे दसक में लिखा गया है इसके एक भाग का अनुवाद हिंदी में चलो चाय बागान किया गया है आदिवासी भाषाओं में रचित सहित्य का मत्त यह है कि इसमें विधायं भले ही बाहरी समाजयों और भाषाओं से लिख रहा है इसलिए अभिव्यक्त विचार और दर्संद में मौलीक्ता बनी रती है आदिवासी लोग भले जो लिखने का जो पैटर्न है जो तरीका है जो विधा है जैसे उपन्यास है काणी है कविता है जो लिखने की शैली है वो भले बाहरी समाजों से ले लिए है लेकिन चुकि यह अपनी भाशा में लिख रहे हैं तो इसमें जो इनके फिलास्पी है इसम मोलिगता बनी अपर आप पुरवत्तर की बहाशा हैं पुरवत्तर की आदिवासी समार रे, पुरवत्तर की खासी गारो आदी भाशाओं में सवर्य गाथाओं की ळंबी परंपरा, परंपरा ऐ ज tricked us again, वैसे us obviously की परंपरा है, तीरे दीरे, पुराप्त समगरी के अधार पर आधिवासि साहत के बारे में बनाई गी राय, अधुरी और avereा हो घुन्ताव में अध्यान के विसे में लिखा गया उसके अधार पर अपनी धारणा बना लेते हैं, तो यह धारणा गलत होगी, ब्रामा कोगी, इसके लिए हमको आदिवासियों की मौलिक भाषा में लिखे गए जो साहित हैं, उनका आधियन करना आवश्यक है, अब भी हर साल आदिवासी भाषाओं में सैकणों किताबें प्र तो वाफ्ता में उन्हें साहित का दर्जा नहीं दिया जा रहा है, समझी नहीं पा रहे हैं कि क्या लिखा गया है, लोग साहित है, लोग गाथा है, लोग कता है, या फिर आदिवासियों का मौलिक साहित है, अब समकालिन हिंदी आदिवासी लेखन, समकालिन मतलब वर्तमा तमिल मलय आलम उडिया आदि बड़ी भाषा में भी ले लेखान शुरू हुआ है बंगला में आपने महा सोगा देवी का नाम सुना होगा जंगल चंगल का दावेदारों के एच किताब है रही तो MR पर बहुत सारा लेकन उन्होंने किया है, बहुत ही प्रसीद है, और हर अन्य भाषा में भी लिखा जा रहा है, हिंदी, बंगला, तमिल, बल्यालाम, उडिया, आदी बड़ी भाषा में लेकन सुरू हुआ है, हर भाषा में इसकी सुरुवात के समय में थोड़ा बहुत पड़ता है, हिंदी में इसकी शुरुवात, तीन दशत पहले से मालि जा सकती है, मतलब लगभक 30 सार पहले से हिंदी में लिखी जा दिया हिंदी के लेकंगों के प्रभावा में आधिवासियोंने, मूंडारी, संताली, खढ़िया, आधि भाषाय चोड़कर हिंदी में लिखना सुर बावजुद पिछले तीन दश्कों में हिंदी में सक्री आदिवासी रचनाकारों की संख्या कईदा जाने। बावला इनकी किताबें छोड़े प्रकासकों के दोरा छापी जा रही है और कभी अप्रकासित विराज जा रही हैं लहीं वास्तों में आजकल हिंदी में लिखने वाले आदिवासी रचनाकार बहुत हो हैं। इन्होंने कविताओं के अलावा कहानिया और उपन्यास तो लिखे ही हैं। वियंग के संसमराण यात्रवितां आदि विधाओं में भी हाथ आजमाया है लिखा है। हिंदी आधिवासी कविता में पहला नाम सुचिला सामत का है लेकिन उसके बाद निरंतरता का भाव लिखाई देता है ये पहली कवीत थ है हिंदी में। इसलिए समकालिन हिंदी आदिवासी कविता के सुरुवात हम राम दयाल मुंडा नाम के रैटर हुए हैं इनकी कविताओं से हम हिंदी आदिवासी कविता के सुरुवात मान सकते हैं जिनोंने मुंडारी के साथ हिंदी में भी कविताओं लिखी हैं इनके बाद अन्य राइटर हैं ग्रेस कुजूर, रोज केरकटा, हरी राम मिडा, महादेव टोक्वो, निर्मला पुतुल, मंदना टेटे, विजय सी मिडा, जोती लकडा, अनुज लुगुन, जसिता केरकटा आदी का नाम लेखनी हैं। ये पेज बहुती मात पूर्णा है आपके लिए हैं। गधा लेखन के चेत्र में वाल्टर भेंगरा, तरुण, पीटर पॉल एकका, प्रोज केरकटा, मुंगर सी मुंडा, विजय सी मिडा, आधि प्रमुख हैं। इन्होंने आधिवासी साहित को सेक्ड़ों कहानी और लगबग आधा दाजन उपन्यास दिय संकरलाल मिडा, वियंग और कहानी दोनों छेत्र में शक्रिय हैं, समकालीन हिंदी के लिखा गई। हरी राम मिडा ने यात्रावतांत, भृतांत वा सांसमनाट भी लिखें। तो ये वो आधिवासी लेखा हैं जो हिंदी में लिखन कर रहे हैं। इस पकर हम देखते हैं कि आधिवासी साहित ना केवल हिंदी आधि गयर आधिवासी भाषाओं की एक उभरती प्रवृति और साहित अंदुलन हैं बलकि आधिवासी भाषाओं में इसकी गहरी जड़े और लंबी परमपरा मौझूद है, इसके बारे में राय बनाने के लिए पूरी परमपरा का आधिवासी साहित अंदुलन हैं जो ना केवल उनकी मौलिक भाषाओं में रचित साहित के द्वारा इसने जन्व लिया है, बलकि हिंदी तथा अन्य भारती भाषाओं में भी इसकी प्रवृति देखी जा सकती है, इसकी बहुत लंबी परमपरा है, इसलिए इसके बारे मे राय बनाने के लिए हमको उपर्युक्त सभी अंदुलनों और परमपराओं का अध्यान करना बहुत ही आश्यत है, आधिवासी साहिति के प्रवृतियां विस्यस्ता है, आधिवासी साहिति के प्रधान प्रवृति आधिवासी दर्शन की अभिव्यक्ति और विस्तार है, अदिवासी साहित की मूल प्रवित्ति क्या है ? मूल विस्था क्या है ? अदिवासी जो दरसन है अदिवासियों को जो द्रिष्टिकोण है जो उनकी फिलासफी है उसको अभिव्यक्त करना और उसको विस्तार देना कि अधिवासी दर्षन और साहित की अधिवासी जो ट्रायब्स की फिलासफी ए और उनका लिट्रेचर है उसके कुछ बुनियादी विशेष्थाएं हैं मौलिक विशेष्थाएं जिने इस परकार समझा जा सकता है तो यह आदिवासी साहत्य के मूलपरितियां बहुत ही महत्रपूणा है। आदिवासी दर्शन, उनकी फिलास्पिय, उसका पहला तत्व है, उसका प्रक्रिती की लिय ताल और संगीत का अनुगामी होना। प्रकृति में एक लय है क्रम बदता है एक ताल है एक सुंदर संगीत है उसका अनुगामी होना जैसे जहरना बहरा है उसका एक संगीत है पत्तों की जो सरसराहट है उसका एक संगीत है प्रकृति में जो खुस्बु है जो संगीत है जो लय और ताल है उसका अनुगामी होना दरवसल आधिवासी समाज में साहित ये अन्य कला माध्यमों से अलागावाग स्वेष्ट नहीं माना जाता। वहां कलाकार एक साथ गीतकार भी है, संगीतकार भी है और नरतक भी है। आदिवासी साहित की लंबी परंपरा के रूप में मौझूद मौखिक साहित या पुर्खोती में कौन सा गीत किसने रचा ये बताना मुश्किल है, क्योंकि अधिकांस गीतों की रचना सामोहिक रूप से हुई है, क्योंकि उन्हें पुर्खों से जो साहिती मिला है, उसके व कुछ दोने इस ब्रक्ति का रखना है एंक प्रकृति की लेटान और संगित भरापड़ा है मतब प्रकृती पूजा कोते हैं प्रकृती की पूजा करते हैं और प्रकृती में जो विद्यमान संगीत है उससे उनका जिवन जहंगरीत होता है समकाली ने आदिवासी लेखन पर भी इसका असर देखा जा सकता है समकाली मतला वर्तमाल समय में जो आधिवासी लेका न है उस पर भी इसी दर्सन का form है विना संगीत का आधिवासी कवीता की तो कल्पना भी नहीं कि जा सकती मत्ल publi आधिवेसी कविता में विना संगीत के हम आधिवासी कविता को पढ़ेंगे तो हमको कुछ भी हमारे मन में भाव उत्पन नहीं होगा को कि गीत, जंगीत और नित्य को अधिवासी बहुत ज़्यादा मात देते हैं अपने परमपराओं में दूसरा क्या है मात? इनकी पर दूसरी प्रवित्ती क्या है? अधिवासीयों की दर्संगी आधिवासी दर्संग में प्रक्रिती और पुर्खों के प्रति आभार का भाव नहीं होता है प्रक्रिती के प्रति अपने पुरोजों के प्रति क्रितग्यता अथ्वा धन्यवात का भाव होता है पुर्खों के कला कोशल, ज्ञान विज्ञान और इंसानी बेहतरी के अन्भाओं के प्रती आदिवासी रचनाकार कृतक गयता व्यक्त करता है क्योंकि उसी से प्रिथक आदिवासी परंप्रा और संस्रिती के निर्मार द्वारा आदिवासी अस्मिता का स्वरूप बनाएं आदिवासी अस्मिता कहां से आई है? पुर्खों से प्राप्त हुई है आदिवासी दर्शन फर लोग के बजाए समुचे जीव जगत को महत्पून मानता है और मनुस्य की इस रिष्ठता के दम्भी दावे को खारीज करता है उसका काना क्या है आदिवासी दर्शन? कि केवल मनुस्य इस रिष्ठ नहीं है बलकि प्रकृती में जितने भी जीव है संपूर्ण जीव जगत महत्पूर्ण है और सभी महत्पूर्ण है केवल इंसानी महत्पूर्ण नहीं है आदिवासी विष्ठ दिष्ठी के इनसा दुनिया का हर प्राणी और उसका जीवन बराबर महत्पूर्ण है यह उनका महत्पुन दर्शन है, इसलिए उन सब को बचाया जाना जरूरी है, साती नदी नाले पहाड जंगल आदी को भी बचाना जरूरी है, यह उनका दर्शन है, तीसरा है, आदिवासी दर्शन पूरी दुन्या में फ्ल रही, बाजार वादी लालसा, मतलब बाजार में जाके कुछ खरिदने की लालसा, और उसे उपजी धन लो लुपता, और खरिदारी करने के लिए धन, ज्यादा फे ज्यादा धन में कैसे कमाओं, इसका लालच, और हिंसा का नकार करता है, बाहरी समाज ने हमेशा आदिवासी इलाकों को प्राकृतिक संसाधन के दोहन का के दोहन करते हैं, इसको दिकू थे, आदिवासी जीस प्रकृतिको मानते हैं उसे बाहरी लोगोंने मुणाफिक का साधन मात्र मना है, साधना उठाणा चाहते हैं, जबकि प्रकृतिको मानते, जैसे सागवन की अकडिये, साजा की लगोई hon क democrats व्लैते हैं, पार्नीचर बनान जंगलों नदियों पहाडों से जवरत भर चीज़ें लेता है और बदले में उनकी रक्षा करता है मतलब आपने देखा हुआ कि देश में जितने भी आदिवासी बहुत छेत्र हैं वहां पर प्रचुर मातर में खनीज संसादन पा जाते हैं जैसे बैलाडिया में नेमडीसी ह है और कौर्बा वगरह में कोईला है वैसे अलग अलग जो शेत्र है वहां पर प्रकृतिक संसादनों का दोखन करके खरीजों को निकाला जा रहा है और इसके लिए उनके जल जंगल और जमीन को बरबाद कर जा रहा है लेकिन आदिवासी क्या है आदिवासी उनकी रक्षा करते हैं जंगलों की नजियों की पहाडों की और वह सिर्फ भूतने के समान महां से लेते हैं जितना जरूरी होता है और बदले में उनकी रक्षा भी करते हैं यह उनका दर्शन है चोधा आदिवासी दर्शन की एक और खास बात है जीवन के प्रती आनंद मैं अधम में जी प्रिति की पुजा करते हुए अपना जीवने अपन करते हैं। अलग आदिवासी दर्संग की सबसे महत्पुण विसेचता है कि आदिवासी लोग जो स्रिष्टी के प्रती या समाज के प्रती कृतग्यता का और धन्यवात का भावर रखते हैं। उनमें पैसों को लालत नहीं होता। बहुती सहज और सरल जीवन जीते हैं। आनंद में जीवन जीते हैं। नित्य और संगीत्यमाध्यम से अपने जीवन को आनंदित रखते हैं। और उनमें सांस्क्रिती की वीवित्यता भी देखी जाती है। अलग अलग जो ट्राइप्स हैं। अलग जो आधिवासी समाज हैं। जो आदिवासी लेखन नहीं है, गैर आदिवासी लेखन है, आदिवासी लेखन से बाहर का जो लेखन है, उसमें क्या है, रंग, काले गोरे का भेद, नसल का भेद, लिंग का भेद, धर्म का भेद, आदि पुर्वाग्रहों से भरा पड़ा है, सबका अपने अपने जबकि आदिवासी साइट और दर्सन में इनके प्रति कोई आगला नहीं है, कोई पूर्वाकरा नहीं है, आदिवासी सवंदर के अंसार दुनिया में कुछ भी असुंदर नहीं है, विदी जिनको कंने है, मतलब वो बोलते हैं कि सब कोई समान है, चटवा, जब पुरी दुनिया एक सांस्कृतिक और भाषा की और बढ़ती चली जा रही है, मतलब ग्लोबलाईजेशन का दोर है, पुरे विश्व में एक जैसी संस्कृति होगी, पुरे दुनिया में एक जैसी भाषा बोली जाएगी, इस तरह बढ़ रही है, परंतु आदिवासी दर्सन मानव समाच की भाषाई और संस्कृतिक विवित्ता के साथ खड़ा है, आदि आदिवासियों को अपने पुरोजों से जो ग्यान प्राप्त हुआ है, और उनका जो साहित है, वो उनके अपनी भाषाओं में ही सरच्चित है, साथवा, साहित राष्टा संग दुनिया भर के देसज लोगों के हक में उनके आत्म निर्णय के अधिकार का समर्थन करता है, मतलब आदिवासियों के हक में उनके निर्णय लेने की छमता, उनके निर्णय लेने के अधिकार का समर्थन करता है, आदिवासि साहित भी आदिवासियों के आत्म निर्णय के अधिकार के पक्च में है, कि आदिवासि अपने बारे में स्वयम निर्णय लें, इसी के प्रकृति और उनकी प्रंप्राओं में बाहरी हस्त चेपवे पसंद नहीं करते। सभागीता, सभी प्रकार की कारेक्रमों में पार्टिसीपेट करना, और सामध्यस, एक दूसरे के सामध्यस, इस्थापित करना, कौड्रेट करना, को अपना धार मानते हुए रचाव और बचाव में यकिन करता है। रचाव मतलब रचना करना, नईने चीड़ों का सिर्यन करना और बचाना, प्रकृति को, परियावरणों को, पस्वों को, जीवजनतियों को बचाना, इसलिए इनमें स्वानुभूति, स्वयम की अनुभूति या सहानुभूति के इस्थान पर सामोहिक अनुभूति का करदारा एक जैसे फिलिंग्स सामुई का अन्भूती का प्रबल स्वर्संगीत सुना जा सकता है ऐसे ख्यार कि आदिवासी दर्सन की यह हम देख चुके हैं पिछ लगया अनकी मात्रै भाषाओं की मौखिक और अब लिखित परंपरा में मौखिद है आदिवासी दर्सन या आदिवासी विष्ट के दिश्टिकून को समझना चाहते हैं आदिवासी विष्ट के दिश्टिकून को समझना चाहते हैं तो किवल हिंदी में लिखे गए साहित को पढ़ लेने से समझने से काम नहीं चलेगा उसका मुल्यांकर करने के लिए उन्होंने अपनी मातरी भाषा में जो साहिते लिखा है उसका भी अध्यन करना आउशक है आदिवासी साहित में इस्त्री रचनाकारों और उनके मुद्धों की उपस्तिती शेहस हिंदी साहिते से कापी अच्छी है मतलब हिंदी साहिते में अलग से हमको इस्त्री मिमर्स लेकर आना पड़ा महिलाओं के अधिकारों के रक्षा कर लेकिनी लेकिन यहाँ पर आदिवासीों में क्या है इस्त्री को बराबर वहां तो दिया जाता है चितने अधिकार पुरुसों को प्राप्त है और कई जिएगा तो मात्रि सत्तात्मक समाज भी है जहां आदिवासी समाज में महिलाओं को ज्यादा मात्व दिया जाता है तो इसलिए आदिवासी साहिते में जो इस्त्री रचनाकार है उनकी उपस्तिती शेस हिंदी में जो इस्त्री रचनाकार है उनसे अच्छी है स्रम में बराबर की भागिदार की वज़ा से इस्त्री आदिवासी समाज में तुलनात्मक रुप से मजबूत इस्तिती में रही है साहित देलेखन में भी उसने बढ़ चरकर हिस्सा लिया है जो कि आदिवासी समाज में वो पुरुसों के साथ कंधा से कंधा मिलाकर काम करती है स्रम दान देती है इसलिए उनका महत्तव पुरुसों के जितना ही है और शाहित में बढ़ शड़कर हिस्सा लिया है अब ये कुछ प्रमूख हैं ये बहुत ही महत्वपून राइटर हैं पहली हिंदी कविता शुसिदा सामध की मिलती है तो कहानी एली सेक्का की पहली हिंदी कविता सुसिला सामध ने लिखी आदिवासी और कहानी एली सेक्का ने लिखी हिंदी में आलोजना के छेतर में आदिवासी इस्तरी के शोसन और प्रत्वथ का चित्रण हुआ है यह कुछ प्रमुक आदिवासी राइटर मेंतु है आदिवासी साहैती की एक विस्षता इनकी दीभाशी में सोचता है अपनी भाषा में भेतर लिख सकता है बदोको अपने आपको बहुत अच्छे तरीके से अविभ्यक्त कर सकता है इसलिए ज्यादा तर आधिवासी शेत्र में सरवाधिक हुआ है, इसकी वज़ा कविता का छोटा कलेवर है, कविताएं छोटी-छोटी होते धर्वात के जा सकता है, धर्जनों आदिवासी रचनाकारों ने अपने कविता संग्रा दिभासिक रूप में प्रस्तूत की हैं, दोनों भाषाओं में लिखे हैं, अ जर्मन में भी उसका अनुआत किया, अंग्रेजी और जर्मन दोनों में, कुछ रचनाकारों ने कहानिया भी दो भाषाओं में साथ में प्रस्तूत की है, जाहिर है उपन्यास के छेत्र में या ब्यावारिक नहीं है, इसलिए उपन्यासों की दिभासिक प्रस्तूती दिख अपनी पूर्खा परंपरा और बाहरी समाज और साहिते से समाद कर स्रीजन के छेत्र में नए प्रयोप करता हुआ आदिवासी जीवन और दर्शन की अभिव्यक्तिकर अपनी सार्था कुपस्तिती दर्जु कर रहा है। अधिवासी जीवन और दर्शन के रही हैं। अब हम देखते हैं कि अधिवासी साहित की भाषा और शिल्फ, शिल्बतर टेक्निक या शैली लिखनेगी किस प्रकार के रही है ? हिंदी आदिवासियों की मात्री भाषा नहीं है, वह आदिवासियों के लिए वैसी पराई भाषा है, जैसे तमाम भारतियों के लिए अगरेजी, मतलब जैसे हमारे लिए अंग्रेजी है हिंदी भाषियों के लिए वैसे हिंदी उनके लिए भी पराई भाषा है, हमारे लेकिन इनके लेखन में क्या है बोला पन है इसको सीखा हुआ है आदिवासी लेखन में दलित साहिते जैसा आक्रोष भी नहीं है दलिट साहित में अक्रोस या क्रोध दिखाई देता है और नहीं इसमें किसी पंगार का कोई गाली गलोच है इसके बाउज़ विशिष्ट है आदिवासी लेकन की भाशा इन सब के बाउज़ भी आदिवासी लेकन की जो भाशा है वो विशिष्ट है खास है आदिवासी साहित्य की भाषा को हम निमने बिंदों के माध्यम से समझ सकते हैं इनकी भाषा की क्या विसेचता है आप इन सब बिंदों को लिखेंगे अपने परिच्छा में तभी आपको अच्छे अंक मिलेंगे चाहें तो आप इस notes को छोटा कर सकते हैं इस notes का PDF में आपको उपलब दखरा दूँगा नीचे description में Telegram Channel का भी लिंक मैं आपको दे दूँगा साथ ही मेरी गुजारिस है कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें साथ इबेल आइकन को दबना ना पूले ताकि मेरे प्रत्यक वीडियो का ब्रेट्स आपको मिलते रहें यहां तक आप देखते आएं मतलब आपको मेरा या वीडियो जरूर अच्छा लग रहा होगा तो मुझे आसा है कि आप नीचे कमेंड बॉक्स में कमेंड लिका भी बताएंगे कि मेरा आज का एपिसोड आपको कैसा लगा अब आदिवासी साहति की भाषा को हम इन बिन्दों के माधिन से समझ सकते हैं पहला भाषा की विसेशता भाषा और सलीगी आदिवासी लेकन की भाषा सहज है इससे जहां वा एक तरफ आदिवासी दर्शन के अनुकुल बन पड़ी है वहें दोसरी दरफ पाठक के लिए आसान है या आदिवासी लोग का जीवन दर्शन जो बहुत ही सरल और सहज है व कुछ लेकर हिंदी साहते की नगल करते हुए कठीन तत्सन सब्दवारी का प्रयोग कर रहे हैं संस्कृत निष्छ खड़ी बोली का प्रयोग कर रहे हैं इसलिए उनकी भाषा में कृत्रिंता है मंगल सीमुंडा का उपन्यास चैला संदू इस संदर्में देखा जा सकता है मंगल सी मुंदा नाम को जो रैटर को हैं पड़ियोप नियास है छेला संदुर इसका उधारान यहां पर दिया है कृत्रिम भासा के रूप में दूसरा चोकि हिंदी आदिवास्यों की मात्री भाषा नहीं है इसलिए उनकी हिंदी में इस्थानी प्रभाव खूब देखने को मिलते हैं जैसे जहारखन के साहित्यकार अपने गध्य और पद्य में लिंग समंध्य गलतियां करते हैं इसी तरह इस्थानीता के प्रभाव मे वे क्रिया का इस्थानी बोल्चार वाला रूप प्रेयोग करते हैं जोकि हिंदी उनकी मूल भाषा नहीं है इसलिए उनके लेखन में इस्थानी भाषाओं का भी प्रभाव हिंदी में दिखाई देता है और कोई तूठियां भी कर देते हैं लिंग समंध्य या क्रिया समं गई जाहिर है वे आदिवासी भाषा संस्कृति से आई हैं इसलिए उसका हिंदी में अनुवात प्रस्तूत करना या समाना अंतर शब्द पोजना लगबग असंभव है क्योंकि वो परमपराओं से प्राप्त है उदाना के लिए अखड़ा को लिए अखड़ा एक शब्द है हिंदी का पाठक जब कोई अखड़ा लिखा पड़ता है तो वह अपने सीमित ग्यान संसार के वज़ा से यह समझ लेता है कि यह सब्द शायद अखड़ा है गलती से अखड़ा चप गया है जबकि अखड़ा शब्द का अखड़ा से कोई समंध नहीं अखड़ा आदिवासी संस्कृती का केंद्र है वह आदिवासी गाओं की तमाम गतिविध्यों का केंद्र है लेकिन वह चौपाल नहीं है इस तरह के शब्दावली आदिवासी कविता में भरी पड़ी है जिसके प्रसंग आदिवासी समाज, संस्कृति, इतिहास या मुल्यों में बिखरे पड़े हैं आदिवासी समाज से एकदम अपरिशित व्यक्ति के लिए इस शब्दों को समझ पाना बगत बड़ी चुना होती है तो कुछ शब्दों आदिवासी समाज के जैसे घोटुल प्रता होती है घोटुल जहां पर युवा मिलते हैं और अपने साथी का चुनाओं करते हैं संस्कृति का प्रचार प्रसार करते हैं घोटुल वैसे ही अखड़ा है मुड्या एंद्यर घोटुल वैरियार एलवि नाम के कराइटर हुए हैं उनकी प्रसित धरचना है मुड्या एंद्यर घोटुल समाल सास्तर का जो अध्यान करते होगा उनको पता होगा अब रचनाओं की दिभासी प्रस्तुती आदिभासी साहित के सिल्प की प्रमुख विश्था है जदातर कविता संग्रा कभीयों की अपनी मातर भाशा और हिंदी में प्रस्तुत कियें उपर हमने देखा है कि जितने कभी हुए है आदिवासी छा में कि फिर उन्हें प्रमुक कि हिंदि मशंद्रै अब हम enforcement भी मुण ने को आप अब भाशां सहलि लगना हमें धेखा। आप तो सब्सद्रैका कि कहाणी उपन्य रिपकरलाब समरिद मौकिक साहिते परंपरा का लाब आदिवासी साहिते कारों को मिला उनके पुर्खों से जो साहिते प्राप्त हुआ है मौकिक रूप में इसका लाब आदिवासी साहिते कारों को मिलता है लेकिन वास्तों में यह जो आदिवासी लेखन में इस तरह की प्रवित्ती नहीं पाई जाती। आदिवासी रचनाकारों नहीं आदिवासी असमीता मतलब आदिवासियों के जो महत्त हैं जो महांता है उनका घर्व है राइड है और अस्तित अस्तित के संगर्स में कविता को अपना मुख्यातियार बनाया है आदिवासी रजनाकारों ने आदिवासी अस्मिता और अस्तित्यों के संगर्स में कविता को अपना मुखे अतिहार बनाया है कविता में उन्होंने बैप्ति किया है आदिवासी साहित में आत्म कथात्म के लेखन केंद्री स्थान नहीं बना सका क्योंकि स्वयम आदिवासी समाज आत्म में नहीं, सम्मू में विश्वास करता है, मतलब आदिवासी समाज केवल खुद पर नहीं, कि मैं अपने बारे में कुछ लिखू, अपने बारे में कुछ कहूँ, इस पर यकीन नहीं करता है, आत्म कथा पर यकीन नहीं करता है, बलकि पूरे समु और पूरे समाच के बारे में विस्वास करता है, इस पर विस्वास रखता है, इसलिए आत्मकता लिखने की प्रवत्ती आधिवासी साहितिकरों में नहीं पाजाती है। अधिकांस आधिवासी समुदाय में काफिल समय बाद तक भी निजी और निष्टा की धानाएं घर नहीं कर पाई है मतलब यह मेरा घर है यह मेरी जमीन है इस तरह की धाना उनमें नहीं है परंपरा संस्कृती इतिहास कला से लेकर विद्रोह तक सब कुछ सामोईक है और समुख की बात आत्मकता में नहीं जन कविता में अच्छे से व्यक्त हो सकती है इनकी जो परंपरा है वह भी सामोईक है संस्कृती इतिहास भी सामोईक है इनकी कला भी सामोईक है जो विद्रोह करते हैं वह भी सामोईक है जब सब कुछ सामोईक है तो इन सबी बातों का वर्णन वे आत्मकता के माजब से नहीं कर सकते बलकि जन कव बिरसा मुंडा, सिदो कानू, सिंगी दई, फूलो जानो, माकी मुंडा, गोंड रानी दुर्गावती जेनके बहुत ही महान लोग हैं आदिवासी समाझ के और तमाम आदिवासी पुर्खों के जीवन और आंदलोनों से चेतना और पेड़ना लेकर आगे बढ़ रहा है तो इ स्क्रिप्सन में मिल जाएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें पांति बेर आइकन को दबाना ना भूलें तक मेरे प्रत्यक वीडियो का अब्डेट्स आपको बिलते रहें साथ ही मेरे टेलीग्राम चैनल को भी जोईन करना न भूले धन्यवाद साथ ही कमेंड बाक्स में टिपने लिक कर जरू बता हैं कि मेरा आज का एपिसोड आप लोग कैसा लगा